दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में जो फ़र्स्ट ओडीआई मैच खेला जाएगा। बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की और मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स भी बताने वाला हूं। जब दोनों ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, साथ में इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, सारे इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, आपको ही फायदा होने वाला है। मैच वेन्यू की बात करें तो यह मैच एडलेड ओवल में खेला जाएगा। इंडिया में आप इस मैच को मॉर्निंग में आठ बज के पचास मिनट से लाइव देख सकते हो। चलिए पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। दोस्तों, ये जो ग्राउंड है हाई स्कोरिंग मैचेस के लिए जाना जाता है, लेकिन यहाँ पे स्पिनर्स और फास्ट गेंदबाजों दोनों को हेल्प मिलती है और जो भी टीम यहाँ पे टॉस जीतती है वो पहले बल्लेबाजी करने को देखती है, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा ईजी होता है और सेकंड इनिंग में गेंदबाजों को हेल्प मिलना स्टार्ट हो जाती है। इस ग्राउंड पे जो लास्ट के तीन ओडीआई मैचेस खेले गए उनका आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, कितना क्या स्कोर बन रहा है और कितने क्या विकेट्स गिर रहे हैं फर्स्ट और सेकंड इनिंग में। साथ में इस ग्राउंड पे जो टोटल ओडीआई मैचेस खेले गए वो चौरासी खेले गए, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने छियालीस मैच जीते, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने सैंतीस मैच जीते और एक मैच टाई रहा है। यहाँ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 255 रन का, हाईएस्ट और लोएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया ने बनाया है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दोस्तों 200 से कम का स्कोर 21 बार बनाए और 300 से ज़्यादा का स्कोर 7 बार बनाया। हेड टू हेड मैचेस की बात कर लें तो दोनों ही टीमों ने आपस में अभी तक एक सौ उनचास मैच खेले, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया ने चौरासी जीते, इंग्लैंड ने तिरसठ जीते और दो मैच टाई रहे हैं। रिसेंट फॉर्म की बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये ओडीआई फॉर्मेट का है, दोनों ही टीमें अपना लास्ट लास्ट मैच जीतकर आ रही हैं। चलिए अब ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। दोस्तों ये मैच थोड़ा रिस्की रहने वाला है, क्योंकि देखने वाली बात है डेविड वार्नर के साथ ओपनिंग पे कौन आएगा, क्योंकि फिलहाल में जो मुझे लग रहा है ट्रेविस हेड इस मैच में ओपनिंग कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने पहले मैचों में ओपनिंग करी भी है। साथ में यहाँ पे मार्नस लाबुशेन और मिचेल मार्श, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है और बाकी प्लेयर्स आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं। मैं आपको सभी प्लेयर्स का परफॉर्मेंस दिखाने वाला हूँ। दोस्तों जो भी खेलेगा तो उसके परफॉर्मेंस आपको ऑलरेडी पता होगा। तो गाइस डेविड वार्नर की बात करते हैं तो दोस्तों ये सभी फॉर्मेट का परफॉर्मेंस है पर रिसेंट है। गाइस डेविड वार्नर का परफॉर्मेंस देखोगे लास्ट के कई मैचेस से कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ इन्होंने 24 मैचेस में छह सौ छिहत्तर रन किए और दोस्तों इस ग्राउंड पर 7 मैचेस में तीन सौ तिरासी रन किए। जी हाँ दोस्तों, ये देखने वाली बात है। साथ में ट्रेविस हेड की बात करते हैं, लास्ट मैच में अच्छा खेल के गए थे, 55 किए थे। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ 10 मैचेस में तीन सौ पचानवे रन किए। इस ग्राउंड पे इन्होंने तीन मैच खेले जिसमें दो सौ बत्तीस रन किए और दो मैच में गेंदबाजी भी करी है पर विकेट नहीं मिला है। स्टीवन स्मिथ की बात करते हैं तो दोस्तों इनका भी रिसेंट फॉर्म बहुत खराब चल रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ 30 मैचेस में आठ सौ चौंसठ रन किए। साथ में बॉलिंग में गाइस पंद्रह विकेट भी निकाले इंग्लैंड के खिलाफ। जी हाँ, साथ में आप यहाँ पे देखोगे तो इस ग्राउंड पे पांच मैचेस में एक सौ सत्ताईस किए, एक मैच में गेंदबाजी करी थी पर विकेट नहीं मिला था। मार्नस लाबुशेन की बात कर लेते हैं, आप इनका परफॉर्मेंस देखोगे लास्ट के मैचेस से ये भी फ्लॉप हो रहे हैं। इस मैच में एक सौ सत्ताईस जरूर किए थे पर अगर इन मैचेस में देखोगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। इस ग्राउंड पर तीन मैच खेले जिसमें नवासी रन किए हैं। मिचेल मार्श की बात करते हैं, गेंदबाजी कम कर रहे हैं आजकल। साथ में रिसेंट फॉर्म देखो, लास्ट में अच्छा खेल के गए थे, पैंतालीस किए थे। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ सोलह मैचेस में चार सौ चौरासी रन किए, बॉलिंग में अट्ठारह विकेटें भी निकाले। इस ग्राउंड पर केवल एक मैच खेला है जिसमें बत्तीस करके गए और गाइस इस मैच में गेंदबाजी भी करी थी पर विकेट नहीं मिला था। स्टोइनिस की बात करते हैं दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं इस मैच में क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे। लास्ट मैच में पच्चीस किए थे पर विकेट नहीं मिला था। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ सोलह मैचेस में आप देखोगे तो तीन सौ पैंसठ किए, साथ में छह विकेट भी निकाले। इस ग्राउंड पे तीन मैचेस में पैंतालीस किए और चार विकेट निकाले। जी हाँ दोस्तों, ये देखने वाली बात है। एलेक्स कैरी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लगातार परफॉर्मेंस दे रहे हैं और हर मैच में लगभग ये रन बना रहे हैं जब भी इनकी बैटिंग आ रही है। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ आठ मैचेस में तीन सौ तेरह किए और गाइस इस ग्राउंड पे दो मैचेस में पैंसठ किए हैं। कैमरॉन ग्रीन की बात कर लेते हैं दोस्तों, बैटिंग अच्छी खासी कर लेते हैं और दोस्तों अगर टी ट्वेंटी फॉर्मेट होता तो दोस्तों ये ओपन कर जाते, लेकिन गाइस ओडीआई फॉर्मेट है तो मुझे नहीं लगता कैमरॉन ग्रीन ओपनिंग पे आएंगे। साथ में रिसेंट फॉर्म आप यहाँ पे इनका देख सकते हो, कुछ खास नहीं है और इंग्लैंड के खिलाफ कोई मैच नहीं खेला और इस ग्राउंड पे भी इन्होंने कोई मैच नहीं खेला ओडीआई का। साथ में पैट कमिंस की बात कर लेते हैं तो लास्ट मैच में विकेट लेस रह गए थे पर सेकंड लास्ट मैच में दो विकेट निकाले थे। साथ में गाइस इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने सत्रह मैचेस में आप देखो छब्बीस विकेट निकाले और इस ग्राउंड पे भी ये सात विकेट निकाल चुके हैं और टीम की कैप्टनसी करते हुए आपको नजर आने वाले हैं। हेजलवुड की बात करते हैं, लगातार हर मैच में विकेट निकालते हैं, सेकंड लास्ट मैच में विकेट नहीं मिलाता पर गाइस पीछे देखोगे तो लगभग हर मैच में एक दो विकेट ही निकाल लेते हैं। साथ में इंग्लैंड के खिलाफ भी चौदह विकेट निकाल चुके हैं, इस ग्राउंड पे भी इन्होंने दस विकेट निकाले मात्र चार मैचेस में। मिचेल स्टार्क की बात करते हैं दोस्तों, ये भी लगभग हर मैच में विकेट निकालते हैं, लास्ट के दो मैचेस में विकेट निकाले और साथ में ये जो थर्ड लास्ट मैच था इसमें विकेट लेस रह गए थे। इंग्लैंड के खिलाफ आप देखोगे इकतीस विकेट निकाल चुके हैं और दोस्तों इस ग्राउंड पे भी ये आठ विकेट निकाल चुके हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकते हैं। एडम जैम्पा की बात करते हैं तो दोस्तों देखोगे लास्ट के दोनों मैचेस में दो दो विकेट निकाले और गाइस इंग्लैंड के खिलाफ बारह विकेट निकाल चुके हैं और इस ग्राउंड पे एक विकेट मिला है लास्ट के तीन मैचेस में। यहाँ पे थोड़ा खराब परफॉर्मेंस है पर दोस्तों इस मैच में मुझे लगता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाले हैं क्योंकि इंग्लैंड की टीम स्पिन गेंदबाजी को अच्छा नहीं खेलती है और गाइस अगर सेकंड इनिंग में ये गेंदबाजी करते हैं तो ये काफ़ी खतरनाक साबित होने वाले हैं इस मैच में। साथ में दोस्तों एस्टन एगर अगर खेलते हैं तो इनका परफॉर्मेंस एक बार देख सकते हो। चलिए अब इंग्लैंड की बात करते हैं तो दोस्तों ये इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन हो सकती है। यहाँ पे आपको कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं जैसे कि विंस और गाइस मलान, इन दोनों में से कोई एक खेल सकता है। Guys T twenty world cup में आपने देखा होगा लास्ट के मैचेस में डेविड मलान नहीं खेलते इंजरी के इशू की वजह से, तो हो सकता है यहाँ से जे विंस इस मैच में आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। सैम बिलिंग्स और गाइस लैम डूसन, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है।
दोस्तों जैसन रॉय का रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा खराब है, आप यहाँ पे देखोगे लास्ट में 21 करके गए थे और गाइस सेकंड लास्ट मैच में 20 और लगातार दो बार जीरो पे आउट हुए हैं। साथ में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 20 मैचेस में आठ सौ अड़सठ किए, इस ग्राउंड पे एक मैच खेला जिसमें जीरो पे आउट हुए थे। जी हाँ दोस्तों, परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, इनको आप ड्रॉप करके भी चल सकते हो। फिलिप साल्ट की बात करते हैं, लास्ट मैच दस किए हैं और गाइस इंग्लैंड के खिलाफ, माफ करिएगा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है और इस ग्राउंड पे भी एक भी मैच नहीं खेला है ओडीआई फॉर्मेट में। मलान की बात कर लेते हैं, अगर खेलते हैं तो आप इनका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, कुछ खास नहीं चल रहा है। जय विंस की बात कर लेते हैं, जेम्स विंस की, तो इनका रिसेंट फॉर्म आप यहाँ पे देखोगे अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, लगातार रन कर रहे हैं। साथ ही में दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे तो गाइस इंग्लैंड के ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक मैच खेला है जिसमें जीरो पे आउट हो गए थे। जी हाँ, साथ में यहाँ पे बटलर की बात कर लें दोस्तों, गाइस बिल्कुल भी रेस्ट नहीं चाहिए, टीम के कैप्टन है, अभी वर्ल्ड कप खत्म हुआ है और गाइस फिर से टीम को लीड कर रहे हैं। साथ में आप देखोगे लास्ट में 26 किए हैं, सेकंड लास्ट में 80 नॉट आउट किए, लगातार रन बना रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 32 मैच खेल चुके हैं जिसमें 938 रन किए, इस ग्राउंड पे तीन मैच खेल चुके हैं जिसमें 70 किए हैं। ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। मोइन अली की बात करते हैं, इस मैच में इंपॉर्टेंट रोल निभा सकते हैं क्योंकि ओडीआई फॉर्मेट है, बैटिंग भी आएगी और बॉलिंग भी इनको मिलेगी। लास्ट मैच जो खेला था उसमें 19 किए थे और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 22 मैच खेल चुके हैं, 271 रन भी बना चुके हैं और 28 विकेट निकाल चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकते हैं। साथ में दोस्तों मैच वेन्यू की बात कर लेते हैं, इस ग्राउंड पे, माफ करिए, इस ग्राउंड पे इन्होंने दो मैच खेले हैं जिसमें बावन किए और गाइस एक विकेट भी ये निकाल चुके हैं। सैम बिलिंग्स की तरफ चलते हैं, गाइस लास्ट में जीरो पे आउट हुए हैं, साथ में सेकंड लास्ट में तिरपन किया और गाइस ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार मैचेस में एक सौ चौरानवे रन किए हैं। लैम दूसन की बात करें तो गाइस लास्ट में अच्छा परफॉर्मेंस करके गए थे, चौंतीस और एक विकेट निकाला था। साथ में सैम करन की बात करें, लगातार अच्छा परफॉर्मेंस किया हर मैच में, गाइस वर्ल्ड कप में हर मैच में विकेट निकाला है। लास्ट मैच में भी तीन विकेट निकाले, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सोलह विकेट निकाल चुके हैं और माफ करिएगा सोलह रन बना चुके हैं और गाइस दो पांच विकेट भी निकाल चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले, कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो क्योंकि डेथ ओवर में गेंदबाजी करने लगे हैं अब। साथ में गाइस क्रिस वॉक्स की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म आप देखो लास्ट में विकेट लेस रहते हैं पर सेकंड लास्ट मैच में एक विकेट निकाला था और गाइस ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीस, तीस विकेट निकाल चुके हैं और दोस्तों इस ग्राउंड पे 120 रन बना चुके हैं और एक विकेट भी निकाला है दो मैचेस में, अच्छा परफॉर्मेंस आएगा। आदिल रशीद की बात करते हैं, लास्ट के मैच में क्या खूब परफॉर्मेंस किया वर्ल्ड कप के, आप देखोगे तो गाइस जबरदस्त परफॉर्मेंस किया था लास्ट के मैचेस में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था। साथ में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आप देखो 24 मैचेस में 42 विकेट निकाले हैं। जी हाँ, और दोस्तों एक मैच खेला इस ग्राउंड पर जिसमें इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं। डेविड विली की बात करते हैं तो लास्ट मैच में दो विकेट निकाले इन्होंने, साथ ही में दोस्तों इकसठ रन बनाए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और दोस्तों 11 विकेट भी निकाल चुके हैं। क्रिस जॉर्डन की तरफ चलते हैं तो लास्ट मैच में दो विकेट निकाले और गाइस ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 10 विकेट निकाले और दोस्तों इस ग्राउंड पर चार विकेट निकाल चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकते हैं इस मैच में। बेंच प्लेयर्स की बात करते हैं तो दोस्तों ये इनके बेंच प्लेयर हैं, इनका भी परफॉर्मेंस देख लीजिएगा अगर इनमें से कोई खेलता है।
साथ में दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात कर लेते हैं, जब दोनों टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। जैसन रॉय का नाम सबसे पहले आता है, ट्रेविस हेड हैंगे, बटलर आते हैं, स्मिथ हैंगे, फिर मिचेल मार्श का नाम आता है, एलेक्स केरी आपको देखने को मिलेंगे, सैम करन और डेविड विली आपको देखने को मिलेंगे। वेन्यू रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं, जब गाइस इस ग्राउंड पर मैच होता है तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। David Warner, Travis Head, Pat Cummins, Hazlewood, Mitchell Starc, Chris Woakes और आदिल रशीद आते हैं। दोस्तों एक कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस है। गाइस ये जो रहने वाले हैं स्मॉल लीग के लिए रहने वाले हैं, head to head three member four member और गाइस एक ग्रैंड लीग के लिए रहने वाले हैं। आप यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार। पर पहले मैं आपको इस ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ। इस ऐप का नाम विजन 11 है। ऐप का लिंक और Referral Code मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। साथ में Referral Code का यूज़ करोगे तो आपको तीन सौ रुपये का बोनस मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड वाले मैच में आपको Giveaway भी देखने को मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, फ्री का Giveaway आप ज्वाइन कर सकते हो। साथ में आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे खेलने के लिए आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, बैटिंग, बॉलिंग, रिवर्स और गाइस फुल मैच। आप जिसमें भी इंटरेस्ट रखते हो आप यहाँ पे खेल सकते हो। साथ में आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आओगे तो यहाँ पे जीरो कमीशन वाले कॉन्टेस्ट भी आपको मिल जाते हैं, इनको भी आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पे खेलने के लिए आपको काफ़ी सारे स्पोर्ट्स भी मिल जाते हैं, आप जिसमें चाहें उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आप देखोगे तो एंट्री फीस भी कम लगती है अदर फैंटेसी ऐप्स के मुकाबले। आप यहाँ पे कंपेरिजन भी करके देख सकते हो। इंस्टेंट विड्रॉल की फैसिलिटी भी आपको यहाँ पे मिलती है। काफ़ी अच्छा ऐप है, ट्राई करके देखो, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। लिंक और Referral Code मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। विकेट कीपर सेक्शन की बात करते हैं तो मैंने यहाँ पे जॉस बटलर को पिक किया, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं, Alex Carey one of the best option है, इनको ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो। पर दोस्तों आपको यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में से किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा या फिर बॉलिंग में से किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा। साथ में फिलिप साल्ट भी खेलेंगे, पर इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा। चलिए अब बात करते हैं बैटिंग की, तो यहाँ पे मैंने तीन बैट्समैन पिक किए हैं। सबसे पहले डेविड वार्नर को रखा है, इनके बाद स्मिथ के साथ गया हूँ, फिर मैंने रॉय को पिक किया। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, मार्श खेलते हैं तो इनके साथ जा सकते हो। साथ में नीचे देखो मार्नस लाबुशेन की भी ऑप्शन है, क्योंकि मार्श और मार्नस लाबुशेन इन दोनों में से कोई एक खेलने वाला है। ट्रेविस हेड को ट्राई कर सकते हो, डेविड मलान मुझे रिस्की लग रहे हैं थोड़े। साथ में नीचे देखोगे तो जय विंस की ऑप्शन है दोस्तों, अगर खेलते हैं तो इनके साथ भी जा सकते हो। सैम बिलिंग्स उतनी अच्छी पिक साबित नहीं होंगे स्मॉल लीग के लिए। चलिए यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं, तो यहाँ पे मैंने स्टोइनस, करन और गाइस मोइन अली को पिक किया है। ऑप्शन देख लेते हैं तो कैमरन ग्रीन की ऑप्शन है, इनको ट्राई कर सकते हो, डेविड विली के साथ जा सकते हो, अगर खेलेंगे तो इनको ट्राई कर सकते हो। चलिए बॉलिंग में बात कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने चार बॉलर रखे हैं। सबसे पहले मैंने हेजलवुड को लिया है, फिर मैंने एडम जैम्पा को अपनी टीम में पिक किया, फिर मैंने आदिल राशिद को पिक किया और गाइस नीचे देखो मैंने क्रिस जॉर्डन को पिक किया। आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने पैट कमिंस और स्टार्क को ड्रॉप किया। जी हाँ दोस्तों, क्यों किया? क्योंकि इंग्लैंड की टीम स्पिन गेंदबाजी अच्छा नहीं खेलती है, इसलिए मैंने एडम जैम्पा को ट्राई किया है। अगर गाइस आप लेना चाहते हो एडम जैम्पा की जगह, आप यहाँ से स्टार्क या फिर पैट कमिंस को अपनी टीम में ले सकते हो, पर मैं यहाँ से एडम जैम्पा के साथ जाने वाला हूँ।
ऑप्शन देख लेते हो तो गाइस क्रिस वोक्स को आप ट्राई कर सकते हो और नीचे देखोगे तो यहाँ पर कोई सेफ ऑप्शन नहीं है, आप इनमें से किसी को भी ट्राई कर सकते हो इन तीनों में से। चलिए कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। तो दोस्तों कैप्टन मैंने यहाँ पे आप देखोगे सैम करन को बनाया और वाइस कैप्टन मैंने स्टोइनिस को बनाया। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, डेविड वार्नर और बटलर, इन दोनों में से किसी को भी आप ट्राई कर सकते हो। चलिए टीम को करते हैं सेव। दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम्स नहीं है, फाइनल टीम्स आपको Telegram channel पर ही मिलेंगी। ये हमारा Telegram channel है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि टॉस होने के बाद स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, तो यहाँ पे जरूर से जुड़ जाइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।